देखिए इतनी सी बारिस हुए और चली गई और मैं कपड़े छट से उतार के लेकर आ गई हूं नीचे यह देख सकते हैं यहाँ पर मैंने डाल दिया और इतनी हुई और धूप देख सकते हैं वो देखिए धूप निकली है बहुत चाथा बारिस भी हो रही है और धूप भी निकली देख सकते हैं वो देखिए क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स कपड़े उतार के लेकर आ गई हूं हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई यूट्यूब चैनल आई होग आप सो भी बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स में बहुत अच्छी हूं और अभी दुपहर के बज़े में एक और मॉर्णिंग मैंने खाना बनाके और सुबह से ही बच्चे आज लगए थे गार्डन मे अब पूरी तरह से तयार नहीं हुआ एक दो दिन और लगेंगे सही से बनने में तो देखते हैं कैसा बनता है और फ्रेंड्स अभी आई है सब्जी तो सब्जी भी मुझे रखना है ऐसे ही रखी है तो उसको भी मैं रखती हूं और मैं ले चलती हूं आपको गार्डन में और दिखाती हूं कितना सा हम लोगों ने कैसा बनाया और आज धूप ज़्यादा निकली ने थी थोड़ी बहुत निकली थी आप लोगों ने देखा होगा तक से मौसम बहुत ज़्यादा खराब है कपड़े नीचे ही सूख रहें चस्ते लेकर आगे थी बारिस होने वाला सपोर्ट के लिए ने तो डारेक्ट जो है जानवर भी चले जाते इतना ज़्यादा रूख इससे नहीं है लेकिन फिर हाल देखने में तो लगी रहा कि अंदर कोई इतनी जल्दी नहीं जाएंगे जानवर ने तो खाके चले जाते हैं तो इसलिए यहां पे मिट्टी जानवर ना खाएं और देख सकते हैं यहां तक और यहां भी लैशन बगेरा आपको तो पहले ही दिखाया था और यह धनिया जो है इतनी बड़ी-बड़ी हो गई है एक बार जानवर पूरी खा गया तो फ्रेंट देख सकते हैं बारिस होने लगी है कि इतनी ज्यादा अब बारिस तेज हो गई तो फ्रेंट अभी ज्यादा तेज बारिस होने लगी आपको दिख नहीं रही होगी यह देखे और लाइट भी नहीं आ रही दूपहर से आज मेरे यहां देखते हैं जितना लाइट है उतना वीडियो बन जाएगा लाइट नहीं होगी तो वीडि मेजी नहीं और उसके पीछे लड़की छुपी है दिख नहीं रही है और उसके बाद अभी मैं आ गई हूं किचन में और आज मैं चूह के लिए बनाने जारी हूं घरेलू निश्का है यह आप लोग भी हजमाईएगा क्योंकि चूह को दावा तो रखते नहीं दावा से मर जाते चूहे फिर अच्छा भी नहीं लगता है दर दर पता नहीं कहां मर जाएं तो इसलिए फिर चूहे की दवा में नहीं उसकरती और ऐसे ही बस यह मिर्चेट हिर सारे ले ले लिया लाल मिरज दीखे वाले और इनको मैं बाठ के और वैसे तो बेसन में करना चाहिए ले एक दो दिन बाद तो आएं हैं एक दो मुझे दिखे लेकिन फिरहाल चले जाते हैं ऐसे किचन में बहुत ज़्यादा परिशान करते थे तो खासकर किचन में ही मैं परिशान थी तो मैंने का यह बनाएंगे तो खाके तोड़ा वो तो भागेंगे ही यहां नहीं आएंगे तो वही मैंने उनके लिए बनाया तो आप लोग भी ट्राइ करिएगा चूहे जाएंगे तो है ही क्योंकि बहुत ज्यादा इसमें लाल मिर्च थी और दीखी वाली चूहो को तो उनका पूरा खांदान याद आ ही गया होगा तो देख सकते हैं अभी मैं रग देती हूं इनको देंगे और फिर बनाएंगे आलो के पराठी तो भी जाते हैं और इस तरह का दुकस करने से बहुत अच्छी तरह से आलो जो है मिक्स हो जाते हैं हाँ से उटने अच्छी तरह से नहीं होते हैं तो मैं तो ऐसे ही करते हूं आप लोग वी ट्राइब यहाई और उसके बाद देख सकते हैं अभी मैं बनाने लगी हूं आलो के पराठी तो आप लोग भी आईए खाली जया के करम अगरम आलो के पराठी अच्छी झाल झाल जीरा है यह सारा डाल के पीछ लेते हूं मुझे बनाने को भी के पराठी लेके चलती है उसको और इधे पकरई है और इसी में जो है यह बैटर डाल देंगे पूरा निकाल देते हां से और इसे बहुत टेश्टी बनते हैं पराठे जैसे मिक्सी में पीस लेते हैं तो इसे बहुत ही अच्छे बनते हैं तारा मैंने डाल दिया है इसको पका देंगे थोड़ी देर के लिए हो सकते जिसका यानि जिसका मौन हो हल्दी भी टाल सकता है लेकिन मैं हल्दी नहीं डाले हूं थी के से अच्छे इसके बहुत है दो सकती के लेकिन मैंने पीका वेकिन राठे हैं झाल झाल तो फ्रेंड्स उमीद करते हैं आपसका वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो अगर मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट फ्लोक में तब तक कि झाल प्लोक में प्रेंटल में जां जार बिलीब दो अगरा हो लगा तक कि करते हैं नेक्स फ्लोक कि और बिस्क करते हैं लियो प्लोशंता तक के अच्राइब दो